नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अविरल, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं GhumoG BharKe। जी हां दोस्तों, GhumoG BharKe हिमाचल प्रदेश का एक टूरिज्म नेटवर्क चैनल है, जिसके जरिए हम आपको हिमाचल प्रदेश की ताज़ा जानकारी देते रहते हैं। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करें। जी हां दोस्तों, वीकेंड पर पहाड़ों की रानी शिमला में सैलानियों से हो गई है पैक। 20 अक्टूबर तक सभी ट्रेनें हो गई हैं बुक। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश एक ऐसी पर्यटक नगरी है जहां देश नहीं विदेशों से भी लोग भारी संख्या में आते रहते हैं। लेकिन दोस्तों, पिछले दो साल से कोविड महामारी के कारण हिमाचल प्रदेश में पर्यटक अपना रुख नहीं कर पा रहे थे। लेकिन दोस्तों, अब कोरोना महामारी समाप्ति के दौर पर है, सभी को वैक्सीन्स लगभग लगी गई हैं। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में बंदिशें भी हटा दी गई हैं, सभी सैलानियों को आने की इजाज़त पूर्ण रूप से मिल गई है। आज हम आपको बताएंगे कि हिमाचल प्रदेश के शिमला में पर्यटकों की क्या स्थिति चल रही है, पर्यटक आ रहे हैं या नहीं। वीडियो को अंत तक जरूर देखें और सुनें और अपने साथियों और परिवार के साथ शेयर भी करें। दशहरे की छुट्टियों में वीकेंड पर हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में सैलानियों से पैक हो गई है। शनिवार राम शाम को रिज मैदान और माल रोड पर भारी संख्या में सैलानी पहुंच गए हैं। शुक्रवार शाम ही बड़ी संख्या में सैलानी शिमला आ गए थे। शनिवार को भी सैलानियों की आमद जारी रही है। शनिवार दोपहर बाद शहर के सर्कुलर रोड पर वाहनों की लंबी कतारें लग गई थी। दोपहर दो बजे लिफ्ट कार पार्किंग पैक होने के बाद टूरिस्टों ने गाड़ियों सड़क किनारे खड़ी करनी शुरू कर दी थी, जिससे वाहनों की आवाजाही प्रभावित होने लगी है। सैलानियों की आमद बढ़ने के बाद शिमला के साथ लगते पर्यटन स्थल कुफरी, नारकंडा, मशोबरा, नालदेहरा और शोगी में भी सैलानियों से गुलजार हो गए हैं। शुक्रवार को शनिवार को सर्कुलर रोड से माल रोड पहुंचने के लिए करीब 24,500 सैलानियों और स्थानीय लोगों ने पर्यटन विकास निगम की लिफ्ट का इस्तेमाल किया। जी हां दोस्तों, करीब चौबीस हजार चौबीस हजार टूरिस्टों ने लिफ्ट का इस्तेमाल करके माल रोड का रुख किया था। Tourism industry stakeholder association के मुख्य सहायक गोपाल अग्रवाल ने बताया है कि शुक्रवार को शहर के होटलों में करीब 90% ऑक्यूपेंसी थी। शनिवार शाम तक भी होटल में 70% तक कमरे पैक हो गए थे। रविवार को ऑक्यूपेंसी करीब 50% तक रहने की उम्मीद है। इसके अलावा दोस्तों, अब हम बात करते हैं टॉय ट्रेन की। जी हाँ दोस्तों, शिमला एक हेरिटेज सेक्शन भी है ट्रेन का, जहां पर ब्रिटिश टाइम की हेरिटेज सेक्शन की ट्रेन चलती हैं, जिनका लुत्फ उठाने के लिए भी दूर-दूर से सैलानी आते हैं। लेकिन दोस्तों, ट्रेन के सही टाइमिंग, सही बातें ना मालूम होने के कारण सैलानियां उस ट्रेन में बैठने से कभी-कभी वंचित रह जाते हैं। अगर आप भी टॉय ट्रेन का लुत्फ उठाना चाहते हैं, वो भी एडवांस बुकिंग करके, तो आप हमें कॉल करके हमसे जानकारी ट्रेन संबंधी ले सकते हैं। हमारे शिमला और मनाली दोनों जगह पर होटल्स हैं, जहां आप आपको एक अच्छे रेट्स पर, एक अच्छे किफ़ायती रेट पर एक बुकिंग कराकर दे सकते हैं, जिसके लिए आपको करना केवल इतना है कि नीचे दिए गए नंबरों पे हमें कॉल करके अपने टूर की जानकारी देनी है। अब बात करते हैं शिमला की ट्रेन की। कालका से शिमला आने वाली सभी ट्रेनें 20 अक्टूबर तक के लिए एडवांस बुक हो गई हैं। शिमला मोटर कार जीरो चार पाँच सौ पाँच इक्कीस अक्टूबर तक, शिवालिक डिलक्स एक्सप्रेस जीरो चार पाँच सौ सत्ताईस बाईस अक्टूबर तक, कालका शिमला स्पेशल जीरो चार पाँच सौ उनतीस बीस अक्टूबर तक, कालका शिमला स्पेशल जीरो चार पाँच सौ तैंतालीस बाईस अक्टूबर तक, कालका शिमला स्पेशल जीरो चार पाँच सौ सत्रह उन्नीस अक्टूबर तक के लिए एडवांस बुक हो गई है। कालका शिमला स्पेशल जीरो चार पाँच सौ तैंतालीस में भी तो इतनी लंबी वेटिंग है कि क्लियर होने की कोई भी संभावना नहीं लग रही है। यह सभी चीज़ें दोस्तों कोरोना महामारी की बंदिशें हटने के साथ ही हुई हैं, लेकिन कोरोना महामारी अभी पूर्ण तरह से हमारे हिंदुस्तान से गई नहीं है, जिसके लिए हिमाचल प्रदेश राज्य द्वारा कोरोना की गाइडलाइन को जारी रखने के लिए सख्त कदम भी बीच-बीच में उठाए जा रहे हैं। मेरा भी आप सभी को इस चैनल के माध्यम से निवेदन है कि मास्क जरूर लगाएं और बीच-बीच में अपने हाथों को सैनिटाइज करते रहें और सभी को हो सके तो डबल डोज लगवाकर ही हिमाचल प्रदेश की तरफ रुख करें। इसके अलावा दोस्तों, ये थी ट्रेनों की एक जानकारी कि जो लोग ट्रेन से सफर करके आना चाहते हैं वो लोग एडवांस बुकिंग कराकर टॉय ट्रेन का आनंद ले सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी निजी गाड़ी, टैक्सी या बस से भी हिमाचल प्रदेश शिमला में आ सकते हैं। 24 घंटे में 8000 पर्यटक वाहन हुए शहर में दाखिल। बीते 24 घंटों के भीतर करीब 8000 पर्यटक वाहन शोगी से शहर में दाखिल हुए हैं। जी हां दोस्तों, शोगी एक यहां का शिमला से पहले एक डेस्टिनेशन है जो बहुत ही खूबसूरत है। वहां पर हमारा RASHAL HOMES करके एक बहुत प्यारा सा सुंदर का Wooden Rooms का एक होम स्टे बना है, जहां आप अपने परिवार और दोस्तों के साथ एंजॉय कर सकते हैं, जिसकी वीडियो भी आपको हमारे चैनल के अंदर मिल जाएगी। शुक्रवार शाम और शनिवार दोपहर बाद शहर में सबसे अधिक पर्यटक वाहनों की यहां से एंट्री हुई है।
डीएसपी ट्रैफिक शिमला अजय भारद्वाज ने बताया है कि इस वीकेंड पर शिमला में टूरिस्ट वाहनों का काफी अच्छा फ्लो बढ़ गया है। ऐसे पॉइंट पर जहां वाहनों की भीड़ अधिक है, राइडरों को भेजा जा रहा है। सर्कुलर रोड पर लिफ्ट के पास चार राइडर लगाए गए हैं। ट्रैफिक इंचार्ज यहां खुद व्यवस्था को संभाल रहे हैं। इसके अलावा उधर हम जिला कुल्लू की बंजार घाटी में त्योहारी सीजन में सैलानियों की आवाजाही भी बढ़ने लगी है। रोहतांग दर्रा के अलावा तीन माह बाद बंजार की तीर्थन व जिब्बी घाटी में सैलानी आने शुरू हो गए हैं। यहां पर होटल व होम स्टे में ऑक्यूपेंसी 30 से 40 परसेंट तक बढ़ गई है। हालांकि बरसात के बाद घाटी की वादियां सुनसान पड़ गई थी। अब जिला भर में पर्यटन गतिविधियां शुरू हो गई हैं। इसका असर बंजार में देखने को मिला है। सैलानियों के आने से बंजार के पर्यटक व्यवसायियों के चेहरे खिल उठे हैं। होटल व होम स्टे में एडवांस बुकिंग चल रही है। बंजार घाटी में कई बाहरी लोगों ने होटल और होम स्टे लीज पर लिया है। उन्हें कोरोना की वजह से काफी भारी नुकसान उठाना पड़ा था, लेकिन दोस्तों आने वाला त्योहारी सीजन और पर्यटक सीजन शायद एक नई उम्मीद लेकर आए। दोस्तों अगर आप हिमाचल प्रदेश में शिमला आना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबरों पे कॉल करके या व्हाट्सएप करके हमसे यहाँ के बारे में करंट जानकारी ले सकते हैं, चाहे वो मौसम से संबंधित हो या आपके टूर ऑर्गेनाइज से संबंधित। हम आपकी जितनी भी इंक्वायरीज हैं उनको पूरा करने की जल्द से जल्द कोशिश करेंगे। इसके अलावा हमारे होटल्स पर भी एडवांस बुकिंग चल रही है, वो भी किफ़ायती दामों पर। आप हमें कॉल करके वो भी जानकारी ले सकते हैं। तो ये थी हिमाचल प्रदेश की एक करंट रिपोर्ट टूरिज्म सेक्टर की। इसके अलावा हम आपको अपने चैनल के माध्यम से ताज़ा रिपोर्ट देते रहते हैं। आशा करता हूं कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती होंगी। मिलते हैं जल्दी अगली बड़ी जानकारी के साथ, तब तक देखते रहिए GhumoG BharKe।